सब्सक्राइब कीजिए इन्फराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इन्फराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं वाटसेप की नई पॉलिसी के बारे में जिसमें एक्सपर्ट से जानने में हमें पता चल रहा है कि ये नई पॉलिसी खतरनाक हो सकती है यूजर्स के यूजर्स हैं लेकिन वाटसेप ने नई प्राइवेसी पॉलिसी जारी करके अपने यूजर्स को काफी संकट में डाल दिया है यदि वाटसेप के यूजर्स आठ फरवरी तक उसकी शर्तों को नहीं मानते हैं और उनका एकाउंट डिलीट हो जाएगा अगर वाटसेप के फेस्बुक के साथ शेयर किया जाएगा फेस्बुक इस डाटे का इस्तमाल एडवर्टाइजमेंट में करेगा या किसी अन्यकाम में यह भी तक नहीं पता चला है लेकिन एक्सपर्ट की मताबिक फेस्बुक वाटसेप यूजर्स के डाटा का इस्तमाल एडवर्टाइजम और एक्सपर्ट के राय हम आपको बताते हैं कि साइबर क्राइम और साइबर लो एक्सपर्ट के मिताबिक वाट सेपकी नई पॉलिसी को स्विकार करना खुद को आग के हवाले करने जैसा है नई पॉलिसी पर ओके करते ही आपका डाटा मुवाइल और कम्पूटर पर वाटसेप का अधिकार हो जाएगा और आप कानूनी रूप से भी उसका कुछ बिगार नहीं पाएंगे वाटसेप की नई सर्विस पर साइबर एक्सपर्ट का कहना है कि वाटसेप की नई सेवा शर्तें ऐसे समय में आई हैं जब भारत में डाटा प्रोडेक्शन को लेकर कोई कानून लागू ही नहीं हुआ है अगर यूरोप की तरह इंडिया में डाटा प्रोडिक्शन कानून लागू होता है तो वाटसेप कम से कम भारती यूजर्स के लिए नई सेवा सर्त लागू करने की हिमाकत नहीं करता उन्होंने आगे बताया कि इंडिया में राइट टू प्राइवेसी तो है ही लेकिन उसे कैसे लागू किया जाए इस पर अभी तक कोई पैसला नहीं लिया गया है इसके लावा यूजर्स डाटा प्रोडक्शन को लेकर भारत में कोई और्थरिटी भी नहीं है जो फेजबू जैसी टेक कमपनियों से यूजर्स के अधिकारों की बात करें उन पर जुर्माना लगाया जाए यदि आप वाटसेप की नई सेवा शर्तों को सुईकार नहीं करना चाहते हैं तो आपको अपना एकाउंट डिलीट करना ही होगा एकाउंट डिलीट करने से पहले अपने वाटसेप डाटा का बैक अप ले लें और फिर एकाउंट डिलीट करके किसी अन एप को यूजर्ब करना शुरू करें आपको बता दें कि अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के देशों देशों के लिए इन कंपनी के पॉलिसी अलग होती है पिछले साली अमेरिका के 40 से अधिक स्टेट्स में वाटसेप की पैरेंट कंपनी फेस्बुक के खिलाफ पृतिस परदा रोधी कानून के तहत मुकदमा दायर किया है मुकदमे में कहा गया है कि फेस्बुक छोटी कंपनियों को खरी लेती है और फिर बाजार में एक अधिकार जमाती है नई पॉलिसी के खत्रे क्या है पहली बात तो यह है कि वाटसेप का डाटा सेंटर इंडिया में नहीं है उसका डाटा सेंटर और मुख्याले अमेरिका में है और वाटसेप ने कहा भी है कि जरूत पढ़ने पर यूजर्स की जानकारियों को वहाँ ट्रांसफर किया जाएगा इसके अलावा नई पॉलिसी में यह भी कहा गया है कि कंपनी अपने यूजर्स का इंटरनेट प्रोटोकॉल यानि आईपी अड्रेस, फेस्बुक, इंस्टाग्राम और किसी अदर पार्टनर कंपनी को दे सकता है नई पॉलिसी के नुसा भले ही आप वाटसेप का लोकेशन इस्तमान ना करें आपके आईपी अड्रेस, फॉन नंबर, देश और शहर जैसी जानकारियां उसके पास होगी सबसे बड़ा खत्रा पेमेंट को लेकर है वाटसेप ने हाल ही में 2 करोड यूजर्स के लिए इंडिया में UPI बेस्ट वाटसेप पेमेंट सर्विस स्टार्ट की है अब यदि आप वाटसेप की पेमेंट सर्विस इस्तमाल करते हैं तो आपको उसे अपने बैंक OTP आजी की भी जानकारी देनी होंगी नई शर्त के मताबिक इन डाटा को भी वह पेरेंट कंपनी और पार्टन कंपनी के साथ शेयर करेगा ऐसे में आपकी बैंकिंग डाटा के गलत इस्तमाल की पूरी संभावना है फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको वीडियो समझ में आ गया होगा अगर फ्यूचर में आप इस डिटाइप की और टेक वीडियो दिखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जूढ़े थे मारे चैनल के साथ और अगर आपको इस हुजाख सेलिशन देना चाहते हैं तो कमेंट बाक्स में कमेंट करना बिल्कुल न भूलें और साथ के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल न भूलें इस बीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं आपसे नई बीडियो में थैंक्स पर वाचिंग दिस बीडियो थैंक्स